नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। Welcome back to my channel study with neha mam. आज हम पढ़ने वाले हैं अनुशासन पर निबंध। आज हम हिंदी में अनुशासन पर निबंध पढ़ेंगे। बहुत ही सरल है, बहुत ही आसान है, आपको एक बार में ही बहुत ही अच्छे से ये समझ आ जाएगा। सबसे पहले हम लिखते हैं प्रस्तावना, उसके बाद हम यहाँ से निबंध लिखना प्रारंभ करते हैं। अनुशासित व्यक्ति आज्ञाकारी होता है और उसके पास उचित सत्ता के आज्ञा पालन के लिए स्वशासित व्यवहार होता है। अनुशासन पूरे जीवन में बहुत महत्व रखता है और जीवन के हर कार्यों में इसकी ज़रूरत होती है। यह सभी के लिए आवश्यक है जो किसी भी प्रोजेक्ट पर गंभीरता से कार्य करने के लिए ज़रूरी है। अगर हम अपने वरिष्ठों की आज्ञा और नियमों को नहीं मानेंगे तो अवश्य हमें परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और असफल भी हो सकते हैं। उसके बाद हम लिखते हैं अनुशासन का पालन। हमें हमेशा अनुशासन में रहना चाहिए और अपने जीवन में सफल होने के लिए अपने शिक्षक और माता-पिता के आदेशों का पालन करना चाहिए। हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए, नियमित दिनचर्या के तहत साफ पानी पीना चाहिए, रोज सुबह जल्दी नहाना चाहिए। हमें सही समय स्वच्छता और साफ सफाई से अपना गृह कार्य करना चाहिए। हमें कभी भी अपने माता-पिता का निरादर नहीं करना चाहिए। कक्षा में हमें स्कूल के नियमों का पालन करना चाहिए। हमें शिक्षकों की आज्ञा का पालन करना चाहिए। हमें किसी के साथ भी बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए। उसके बाद हम लिखते हैं निष्कर्ष। हमें सभी के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, चाहे वो घर, स्कूल, कार्यालय या कोई दूसरी जगह हो। बिना अनुशासन के कोई भी अपने जीवन में कोई भी बड़ी उपलब्धि प्राप्त नहीं कर सकता। इसीलिए अनुशासन प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में बहुत महत्व रखता है। यह था आपका अनुशासन पर हिंदी में निबंध। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान। एक बार दो बार इसका रिवीजन कर लेना, आपको बहुत ही अच्छे से ये याद हो जाएगा। यदि पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो, यदि पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।